Hello and welcome to my channel, this is Amrohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के 14 MCQs को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम लोग टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं कि किस किस टॉपिक पर हम लोग MCQs को डिस्कस करेंगे। आज का पहला टॉपिक है new chief justice of India. Next हम लोग डिस्कस करेंगे सीबीआई के बारे में। देन हम लोग डिस्कस करेंगे S four hundred air defence system के बारे में, ठीक है। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे सदाबहार क्या है, इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। World largest online disease surveillance platform के बारे में डिस्कस करेंगे। ई नाइन प्रोग्राम के बारे में डिस्कस करेंगे। वर्ल्ड हेल्थ डे, ठीक है, कब सेलिब्रेट किया जाता है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सुपेस पोर्टल के बारे में डिस्कस करेंगे, इसको किसने लॉन्च किया। थर्टीन ब्रिक्स समिट के बारे में डिस्कस करेंगे। फॉर्ब्स बिलियनियर 2021 के बारे में डिस्कस करेंगे। हमारी सड़क एंड तामीर तरक्की मोबाइल ऐप के बारे में डिस्कस करेंगे, किस ने इसे लॉन्च किया। दुमीरा आइलैंड के बारे में डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे ला पेरोस एक्सरसाइज के बारे में और लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे स्पाइस बोर्ड ऑफ इंडिया के बारे में। Question number one, which of the following statements is are true. निम्न कथनों में से कौन कौन से कथन सही है? पहला है N V Ramana will be 48 CJI, B his tenure will be 2 years, C CJI is appointed by president. इसका आंसर हो जाएगा option number 2 is correct, A and C correct है, ठीक है। यानी N V Ramana will be 48 CJI, ठीक है, यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे। टेन्योर की अगर बात करें तो सीजेआई का टेन्योर फिक्स नहीं होता है, ठीक है, इनका टेन्योर नॉट फिक्स, ठीक है। क्यों? जब भी कोई सीजेआई रिटायर होते हैं, जैसे अभी एस ए बोबड़े हैं, ठीक है, वो रिटायर हो रहे हैं, उनके बाद जो मोस्ट सीनियर जज होते हैं उसको सीजेआई अपॉइंट किया जाता है, ठीक है, चाहे उसका दो साल बचा हो, एक साल बचा हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इनका जो अभी बचा हुआ है वो 16 मंथ बचा हुआ है, ठीक है, 16 मंथ के बाद ये रिटायर हो जाएंगे और ये जो शपथ लेंगे ये लेंगे आपको जो है 24 अप्रैल को, ठीक है, जब एस ए बोबड़े रिटायर हो जाएंगे तेईस अप्रैल को, ठीक है, उसके बाद ये शपथ लेंगे, ठीक है। Question number two, which of the following statements is are correct about CBI, Central Bureau of Investigation? निम्न कथनों में से कौन कौन से कथन सीबीआई के बारे में सही है? Statement number A, it is a statutory body. B, it set up in 1963 by resolution of Home Affairs. C, recommended by Santhanam Committee. इसका आंसर हो जाएगा option number three is correct because CBI is not a statutory body. ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। अगर ये रॉन्ग हो गया इसका मतलब ये भी नहीं हो सकता है, ये भी नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ये क्या है, सबसे पहले जब इसको, अ, सेटअप किया गया था तो ये अंडर होम मिनिस्ट्री आते थे, ठीक है। उसके बाद ये अभी जो आ रहे हैं एट प्रेजेंट टाइम ये आते हैं, ठीक है, now comes under ministry of personnel, ठीक है। ये क्या करते हैं, takes case anti corruption division, ठीक है, इसके अंदर सात तरह के डिवीजन आते हैं, ठीक है। Question number three, S four hundred is the air defence system related to which country? S four hundred air defence system किस देश से संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct. मैंने कार्टसा के बारे में एक, अ, सेपरेट वीडियो बनाया है, आप चाहे तो प्लेलिस्ट में जाकर उसको देख सकते हैं कि क्यों हमें एस फोर हंड्रेड, अ, लेने में कठिनाई हो रही है। आप आ-, आसानी से उसे समझ सकते हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके उसे देख सकते हैं। Question number four, recently seen in the news Sadabahar is the type of. हाल ही में न्यूज़ में रहा सदाबहार किसका किस्म है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, mango का एक किस्म है, ठीक है। ज़्यादातर जो, अ, प्रमुख बीमारी है फल में उससे ये मुक्त है, ठीक है। ये छोटा पेड़ होता है। नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन ने इसे मान्यता दिया है, ठीक है। ये राजस्थान के निवासी किसान श्री कृष्ण सुमन ने आम की नई किस्म विकसित की है, ठीक है, जिसे पूरे साल पैदा किया जा सकता है, इसीलिए इसे सदाबहार मैंगो कहा जाता है, ठीक है। Question number five, world largest online disease surveillance platform is in which of the following country? दुनिया का सबसे बड़ा ऑनलाइन डिजीज सर्वेलेंस प्लेटफॉर्म किस देश में है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इंडिया में, ठीक है।
फिलहाल अभी जो हमारे केंद्रीय मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने नई दिल्ली में वर्चुअल माध्यम से इंटीग्रेटेड हेल्थ इंफॉर्मेशन प्लेटफॉर्म की शुरुआत की, ठीक है। उन्होंने अनाउंस किया भारत उन्नत रोग निगरानी प्रणाली एडवांस डिजीज सर्वेलेंस सिस्टम अपनाने वाला विश्व का पहला देश है, ठीक है। पहले 18, ठीक है, जो बीमारियां थी उसकी निगरानी की जाती थी, अभी 33 बीमारियों की निगरानी की जाएगी और उसे ट्रैक भी किया जाएगा, ठीक है। Question number six, E nine programme is related to. E nine पहल किससे संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, education से संबंधित है, ठीक है। इस पहल का मुख्य उद्देश्य शिक्षा प्रणाली में सुधार करना, ठीक है। इसका चार मुख्य उद्देश्य हैं: शिक्षकों को सहयोग, कौशल में प्रवेश, डिजिटल विभाजन को कम करना, ठीक है। ई नाइन पहल 1993 में नई दिल्ली में हुई E F A education for all शिखर सम्मेलन में लॉन्च किया गया था। नौ देशों के लिए लॉन्च की गई थी, बांग्लादेश, ब्राजील, चाइना, इजिप्ट यानी मिस्र, India, Indonesia, Mexico, Nigeria and Pakistan, ठीक है। बच्चों को शिक्षित करना मकसद है। सतत विकास लक्ष्य फोर का संबंध क्वालिटी एजुकेशन से है, ठीक है। Question number seven, World Health Day is celebrated. विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा option number A, seventh April को मनाया जाता है। इस बार की जो थीम थी building a fairer healthier world for everyone, ठीक है। इसे 1948 से अपनाया गया, लेकिन 1950 से इस दिवस को मनाया जाता है। मकसद क्या है? विश्व स्वास्थ्य संगठन के लिए स्वास्थ्य के क्षेत्र में आने वाले समस्याओं के बारे में समझना और उसे Supesh portal is related to.
दूर करना।
Supesh portal किससे संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Supreme Court से संबंधित है, ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय से। एस ए बोबड़े ने इस पोर्टल को लॉन्च किया। Supreme Court portal for assistance in courts.
इफिशियंसी, ठीक है, इसका फुल फॉर्म हो गया। या सुप्रीम कोर्ट का एआई ड्रिवन रिसर्च पोर्टल है, इसे जजों को रिसर्च करना आसान होगा, ठीक है, जिससे उनका वर्कलोड कम होगा, ठीक है। इसमें विभिन्न फैक्टर्स एवं कानून रहेंगे जिससे जजों को रिसर्च में आसानी होगी एवं उनका कार्यदक्षता बढ़ेगा, ठीक है। Question number 9, which of the following country hosted the first meeting of BRICS Finance and Central Bank Governance 2021? BRICS देशों के वित्त मंत्रियों एंड केंद्रीय बैंक गवर्नर्स की 2021 की पहली बैठक की मेजबानी किस देश ने की? इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, ठीक है। संयुक्त रूप से जो इनकी अध्यक्षता की गई वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन एंड आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने की, ठीक है। Question number 10, who among the following has become the world richest billionaires according to Forbes Billionaires 2021 list? Forbes 2020 के अनुसार दुनिया के सबसे धनी व्यक्ति कौन है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Jeff Bezos, ठीक है। जेफ बेजोस अमेजॉन के मालिक हैं, लगातार 4 साल सबसे अमीर व्यक्ति बने, ठीक है, फॉर्ब्स के अनुसार, ठीक है। फॉर्ब्स ने साल 2021 के लिए दुनिया भर के अरबपतियों के लिस्ट जारी की, जिसमें 2755 अरबपतियों को शामिल किया गया, ठीक है। जेफ बेजोस के पास 177 बिलियन डॉलर की संपत्ति है, ठीक है। सेकंड पोजीशन पर रहा एलन मस्क, जो उस संपत्ति है उनका 151 बिलियन डॉलर, ठीक है। और भारत की अगर बात करें तो भारत के मुकेश अंबानी 10वें नंबर पर रहे, एशिया के सबसे धनी व्यक्ति बने, ठीक है। चीन के जैक मा को पीछे छोड़ा और एशिया के सबसे धनी व्यक्ति मुकेश अंबानी बने, ठीक है। Question number 11, which of the following union territory has launched Hamari Sadak and Tameer Taraqi mobile app? निम्न केंद्र शासित प्रदेशों में से किसने हमारी सड़क और तामीर तरक्की मोबाइल ऐप लॉन्च की? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने इसे लॉन्च किया। मकसद क्या है? जम्मू एंड कश्मीर के ई गवर्नेंस स्ट्रक्चर को मजबूत करना एंड सिस्टम में पारदर्शिता लाना। इस मोबाइल ऐप के जरिए निवासी अपनी शिकायतें दर्ज करा सकते हैं और उसे ट्रैक भी कर सकते हैं।
Question number 12, Dumeira island is located. ठीक है, डुमीरा आइलैंड कहाँ स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A, Red Sea में स्थित है। Question number 13, India conducts La Perouse exercise with dash. Bharat किस देश के साथ ला पेरोज एक्सरसाइज आयोजित कर रहा है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, France के साथ आयोजित कर रहा है। ठीक है, इंडियन ओशन के अंदर। ठीक है, 3 दिन का ये एक्सरसाइज होगा। ठीक है, ये मल्टीलैटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज है। ठीक है, लेकिन अभी फ्रांस के साथ एक्सरसाइज हो रहा है। ये क्वाड नेवल एक्सरसाइज है। ठीक है, क्वाड में कौन-कौन सी कंट्री है? फ्रांस, इंडिया, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, question number 14, spice board of India comes under. Spice board of India किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, ministry of commerce. ठीक है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? Ministry of commerce. तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आपको अगर इस इनिशिएटिव से कुछ भी फायदा होता है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. Hello and welcome to my channel, this is Amrohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के 9 इंपॉर्टेंट MCQs को डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम लोग टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं कि किस किस टॉपिक पर हम लोग MCQs को डिस्कस करेंगे। पहला टॉपिक है स्टार कैंपेनर्स, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। बांधवगढ़ फॉरेस्ट रिजर्व के बारे में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे संकल्प से सिद्धि प्रोग्राम के बारे में डिस्कस करेंगे। सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन मूवमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे। Then हम लोग डिस्कस करेंगे be the brand ambassador of tribes India competition के बारे में। फिर हम लोग डिस्कस करेंगे शंघाई रैंकिंग 2020 के बारे में। उसके बाद डिस्कस करेंगे अदोनारा आइलैंड्स के बारे में। ठीक है, नेशनल मैरीटाइम डे के बारे में डिस्कस करेंगे। एंड लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे इंगेन्यूटी मिनी हेलीकॉप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं। Question number 1, how many star campaigners in an recognise political party. एक मान्यता प्राप्त पॉलिटिकल पार्टी में कितने स्टार कैंपेनर हो सकते हैं? ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, 40 हो सकते हैं। ठीक है, और अगर अनरिकग्नाइज्ड है तो उसका क्या होगा, इसका हाफ होगा, that means आपका 50% इसका होगा। इसका 50% कितना हो जाएगा, यानी 20। ठीक है, अनरिकग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी के लिए 20 हो जाएगा आपका स्टार कैंपेनर। ठीक है, number 2, Ingenuity mini helicopter is used for.
इनगेन्यूटी मिनी हेलीकॉप्टर किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, taking high resolution photos in Mars. ठीक है, ये नासा का एक स्मॉल रोबोट हेलीकॉप्टर है, ठीक है, जो मार्स में क्या करते हैं, टेकिंग हाई रेजोल्यूशन फोटोग्राफ्स। ठीक है, question number three, national maritime day is celebrated. National maritime day कब सेलिब्रेट किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, five April को सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, सबसे पहला बार जो सेलिब्रेट किया गया था उन्नीस सौ चौंसठ में सेलिब्रेट किया गया था। ठीक है, क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? Spread awareness about intercontinental commerce and economy.
number four, ठीक है।
Adonara island is part of dash. Adonara island किस देश का हिस्सा है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Indonesia का हिस्सा है। ठीक है, यहाँ पे अभी अभी न्यूज़ में ये आइलैंड इसलिए रहा है क्योंकि landslides and flash flood from torrential, ठीक है, रेन से हुआ है अदोनारा आइलैंड में, ठीक है, जो ईस्टर्न इंडोनेशिया में लोकेटेड है। Question number five, Bandhavgarh forest reserve is located. Bandhavgarh forest reserve कहाँ स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Madhya Pradesh में। Question number six, recently seen in the news Satyagraha against pollution programme started by. हाल ही में न्यूज में रहा सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन प्रोग्राम किसके द्वारा शुरू किया गया? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Viral Desai के द्वारा शुरू किया गया है। विरल देसाई को ग्रीन मैन ऑफ गुजरात के नाम से भी जाना जाता है। आज़ादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम के एक हिस्से के रूप में इसे शुरू किया गया। आज़ादी का अमृत महोत्सव आज़ादी के पचहत्तरवें साल के लिए, ठीक है, पचहत्तर सप्ताह का उत्सव होगा। ठीक है, इस जो, अ, सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन प्रोग्राम है उसे वंज गांव से शुरू किया गया है। ठीक है, पचहत्तर सप्ताह के लिए शुरू किया गया है।
क्वेश्चन नंबर सेवन,
संकल्प से Siddhi programme is under which of the following ministry. Sankalp से सिद्धि प्रोग्राम किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, that is ministry of tribal affairs. ये जो शुरू किया गया है संकल्प से सिद्धि प्रोग्राम ट्राइफेड के द्वारा शुरू किया गया है under ministry of tribal affairs. यह एक गांव एवं डिजिटल कनेक्ट मुहिम है, ठीक है, यानी village and digital connect drive. ठीक है, इसका मेन जो कार्य होगा, ठीक है, मुख्य उद्देश्य है गांवों में वन धन विकास केंद्रों को सक्रिय बनाना।
Question number ठीक है।
Eight, be the brand ambassador of tribes India competition is launched by. Be the brand ambassador of tribe इंडिया प्रतियोगिता किसके द्वारा लॉन्च किया गया? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ट्राइफेड के द्वारा लॉन्च किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है? Promoting tribal craft, culture and lifestyle. ठीक है। Welcome to my channel, this is M Rohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के 14 इंपॉर्टेंट MCQs को डिस्कस करेंगे। ठीक है, उससे पहले हम लोग टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं कि किस किस टॉपिक पर हम लोग MCQs को डिस्कस करेंगे। आज का पहला टॉपिक होगा the world highest railway bridge, उसके बाद होगा पार्टीशन म्यूजियम के बारे में डिस्कस करेंगे, the world cities culture forum के बारे में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे the Indian first farm based solar power plant के बारे में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे बायो बबल क्या होता है, ठीक है, क्या है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सोफिया के बारे में डिस्कस करेंगे, न्यू लोकायुक्त ऑफ गोवा के बारे में डिस्कस करेंगे, बैकाल जीवीडी के बारे में डिस्कस करेंगे, the first state to provide health insurance to all its residents, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। फीफा विमेन वर्ल्ड कप 2023 के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, किश्चूरा हिरायाकेशी के बारे में डिस्कस करेंगे, शातिर ओरोसेना 2021 एक्सरसाइज के बारे में डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे माई नेप 2020 प्लेटफॉर्म के बारे में, और लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे इंडियन अचीवर्स अवार्ड 2021 के बारे में। तो चलिए हम लोग एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, question number one, the world highest railway bridge over dash river. दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज किस नदी पर बन रहा है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Chenab river पर बन रहा है। ठीक है, इसका जो शेप है वो अर्क जैसा है। ठीक है, इस तरह से इनका क्या है, शेप है। Question number two, Delhi's first partition museum is open. Delhi का प्रथम पार्टीशन म्यूजियम कहाँ स्थापित किया गया? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Dara Shikoh library building. ठीक है, 15 अगस्त से इसे पब्लिक के लिए खोला जाएगा। ठीक है, जनता के लिए खोला जाएगा। इस पुस्तकालय का नाम मुगल बादशाह के बेटे, ठीक है, जो बड़े बेटे हैं, दारा शिकोह के नाम पर रखा गया है। ठीक है, question number three, who among the following will represent the world cities culture forum in this year? इस वर्ष निम्न में से कौन वर्ल्ड सिटी कल्चर फोरम का प्रतिनिधित्व करेंगे? इसका आंसर हो जाएगा option number A, Arvind Kejriwal. ठीक है, इस साल जो है इसमें लंदन, टोक्यो, न्यूयॉर्क, ठीक है, सहित दुनिया का 40 सिटीज़ जो है इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, भाग लेंगे। ठीक है, इसका जो इस बार का थीम है वो है the फ्यूचर ऑफ कल्चर, ठीक है। Question number 4, India's first farm based solar power plant has been established in which of the following state? India का पहला कृषि आधारित सोलर पावर प्लांट किस राज्य में स्थापित किया गया? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान में, ठीक है। राजस्थान में इसको स्थापित किया गया है। जो कुसुम योजना है उसके तहत इसको जो है स्थापित किया गया, ठीक है। यह प्लांट जयपुर जिले की कोटपुतली तहसील में लगाया गया। यह हर साल 17 लाख यूनिट बिजली उत्पादित करेगा, ठीक है।
Question number five, recently seen in the news bio bubble is a.
हाल ही में न्यूज़ में रहा बायो बबल क्या है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct. It is a hosting arrangement for sporting events that emerge during the COVID nineteen pandemic, that is a sanitizer area. ये एक सैनिटाइजर एरिया है, ठीक है। बायो बबल क्या है? एक खास परिक्षेत्र है जिसमें संक्रमण रोकने के मकसद से कुछ चुनिंदा लोगों को ही आने जाने की अनुमति होगी, ठीक है। एक एरिया है, बबल जैसे एक एरिया है। ये आपका जो है 9 अप्रैल से, अ, जो आईपीएल शुरू होने वाला है, इसलिए ये न्यूज़ में है, ठीक है। 2020 में आईपीएल, यूएस ओपन ईटीसी में इसका इस्तेमाल किया गया था, ठीक है। इसे bio secure bubble and hub city के नाम से भी जाना जाता है। Question number 6, Goa government decided to appointment justice dash as the new Lokayukta. Goa सरकार ने किनको लोकायुक्त नियुक्त करने का निर्णय लिया है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Ambadas Joshi, ठीक है। कुछ दिन पहले जो प्रफुल्ल कुमार मिश्रा है ये रिटायर हुए थे, ठीक है। उनके बाद अपॉइंटमेंट नहीं किया गया था, 2000, अ, सितंबर 2020 में, अ, रिटायर हुए थे, उनके बाद अपॉइंटमेंट नहीं किया गया था। लेकिन हाल ही में, अ, गोवा गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि हम, अ, लोकायुक्त नियुक्त।
Question number seven करेंगे।
Sophia is a dash, Sophia क्या है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, एक रोबोट है, ठीक है। अभी ये न्यूज़ में है क्योंकि इसका एक पेंटिंग जो है, अ, बहुत ही कीमत पर बिका है, ठीक है। She speaks jokes, sings and even makes art, ठीक है। जोक्स भी मार सकती है, गाना गा सकती है और पेंटिंग भी बना सकती है, ठीक है। इसलिए ये न्यूज़ में है। 2017 में, ठीक है, इस रोबोट को सऊदी अरब के द्वारा सिटीजनशिप दिया गया था, ठीक है, और दुनिया का, ठीक है, दुनिया का पहला रोबोट है जिसे सिटीजनशिप दिया गया है, ठीक है। Question number eight, Shatir Ugra Sena 2021 exercise will be held. Shatir Ugra Sena 2021 exercise कहाँ आयोजित किया जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Bangladesh में आयोजित किया जाएगा, ठीक है। इस बार की जो थीम है, ठीक है, वो है रोबस्ट पीस कीपिंग ऑपरेशन, ठीक है, बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है ये, ठीक है। बांग्लादेश के राष्ट्रपिता बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान की जन्म शताब्दी के उपलक्ष्य में, ठीक है, इस अभ्यास को आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। इसमें भारत, भूटान, श्रीलंका एंड बांग्लादेश, ठीक है, के सेना भाग लेंगे, ठीक है। चार अप्रैल से बारह अप्रैल तक चलेगा, ठीक है। Question number nine, my NAP 2020 platform is related to which of the following ministry? My NAP 2020 platform किस मिनिस्ट्री से संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, education.
Question number ten ministry.
Recently seen in the news is Kischora Hiranyakeshi is related to. हाल ही में न्यूज़ में रहा किस्चोरा हिरण्याकेशी किससे संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, fish से संबंधित है, ठीक है। अभी महाराष्ट्र में, ठीक है, जो Sindhudurg a rare fish species को पाया गया है, ठीक है। Question number eleven, what is Baikal GVD? Baikal GVD क्या है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, telescope है, ठीक है। जो जीवीडी है उसका फुल फॉर्म है गीगाटॉन वॉल्यूम डिटेक्टर, ठीक है। टेलीस्कोप लॉन्च किया गया, ठीक है। रूसी वैज्ञानिकों ने बैकाल जीवीडी टेलीस्कोप को लॉन्च किया। अंडर वाटर न्यूट्रिनो टेलीस्कोप है ये, ठीक है, या टेलीस्कोप को बैकाल झील में लगाया गया, ठीक है। बैकाल झील साइबेरिया में स्थित दुनिया की सबसे गहरी झील है, ठीक है। निर्माण 2016 से शुरू हुआ था, ठीक है, इसका बैकाल जीवीडी का, ठीक है। मकसद क्या है? इसका मकसद है न्यूट्रॉनों का अध्ययन करना, ठीक है। दुनिया के तीन सबसे बड़े न्यूट्रॉनो डिटेक्टर हैं, ठीक है। अन्य दो है दक्षिणी ध्रुव पर, ठीक है, आइस क्यूब दूसरा, भूमध्य सागर में A N T A R E S, ठीक है, Antares. Which of the following state has become the first state to provide health insurance to all of its residents? अपने सभी निवासियों को स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Rajasthan. ठीक है, घोषणा किया गया था बजट 2021 टू 2022 में, ठीक है, इसके बारे में प्रत्येक परिवार को 5 लाख का स्वास्थ्य बीमा दिया जाएगा, इलाज कैशलेस होगा। ठीक है। Question number 13, who among the following has been given the Indian Achiever Award 2021? निम्न में से किनको 2021 का इंडियन अचीवर अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option number A, Jaspal Singh. ठीक है, इन्हें यह पुरस्कार भारतीय शिक्षा में अपार योगदान के लिए दिया जाएगा। Question number 14, which of the following countries will host FIFA women World Cup 2023? निम्न में से किस देश के द्वारा फीफा महिला वर्ल्ड कप 2023 की मेजबानी किया जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, A और बी के द्वारा किया जाएगा, that is Australia and New Zealand के द्वारा संयुक्त रूप से इसे किया जाएगा। ठीक है,
And welcome to my channel, this is Amrohi. आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स की 10 इंपॉर्टेंट MCQs को डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम लोग टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं कि किस किस टॉपिक पर हम लोग MCQs को डिस्कस करेंगे। ठीक है, आज का पहला टॉपिक है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021। नेक्स्ट होगा दादा साहेब फाल्के अवार्ड 2020 किनको दिया गया उसके बारे में डिस्कस करेंगे। नाकादुबा सेहला रामास्वामी क्या है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। वरुण जॉइंट नवल एक्सरसाइज किनके साथ होता है उनके बारे में डिस्कस करेंगे। यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में डिस्कस करेंगे। द ट्यू रिवर कहाँ बहती है उनके बारे में डिस्कस करेंगे। वज्र प्रहार 2021 एक्सरसाइज किनके साथ होता है, कहाँ हुआ है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। हेमल संरक्षक क्या है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। महेंद्रगिरी बायोस्फीयर रिजर्व इनके बारे में डिस्कस करेंगे। और लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे कोविड नाइन्टीन वैक्सीन फॉर एनिमल्स।
Question number one, which of the following is are correct about global gender gap report 2021? निम्न कथनों में से कौन कौन से कथन ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट के संबंध में सही है? Statement number one, India ranked 140 among 156 countries. Second, it is released by the World Economic Forum. ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा option number C is correct. That is यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया हुआ है, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। ठीक है, इंडिया को 2021 के जो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट है उसमें 140 रैंक मिला है। ठीक है, कितना में? 156 देश में। और पिछली बार जो मिला था इंडिया को 112 मिला था। ठीक है, कितना में? एक सौ तिरपन कंट्री में। तो इस बार इंडिया को 28 जो रैंक जो है वो इंडिया का फॉल डाउन हुआ है। ठीक है, और दुनिया का सबसे अगर वर्स्ट कंट्री के बारे में बात करेंगे तो वो आपका अफगानिस्तान है। और सबसे बेहतर इक्वल जेंडर की अगर बात करेंगे बेहतर में तो वो आपका आइसलैंड है। Question number two, Dada Saheb Phalke award 2020 will be given to whom? Dada Saheb Phalke award 2020 किन को दिया जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option number C is correct, Rajinikanth को दिया जाएगा, सुपरस्टार रजनीकांत को दिया जाएगा। ये जो है इक्यानवा संस्करण है। ठीक है, रजनीकांत क्या है? एक्टर हैं, प्रोड्यूसर है, फेमस आर्टिस्ट हैं। ठीक है, बारहवें दक्षिण भारतीय कलाकार हैं। ठीक है, इन्हें पद्मा भूषण, पद्मा विभूषण भी दिया गया है। यह अवार्ड भारत का जो सिनेमा है उसके सर्वोच्च जो है अवार्ड है। ठीक है, इनकी शुरुआत जो हुई थी वो उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। ठीक है, पहला अवार्ड जो दिया गया था वो देविका रानी को दिया गया था। Question number three, recently discover a new species Nacaduba sinhala Ramaswamy is a dash. हाल ही में नई स्पीसीज नाकाडुबा सिंहाला रामास्वामी खोजा गया, ये क्या है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये एक बटरफ्लाई है। ठीक है, इनको discovered by all India research team. ठीक है, पहली बार इसे इंडिया के ग्रुप के द्वारा खोजा गया है। ठीक है, और इनका नाम रखा गया है नाकाडुबा सिंहाला रामास्वामी। ठीक है, और ये जो बटरफ्लाई है, ठीक है, जो blue Mormon is the state butterfly of Maharashtra.
Varun is a
Joint naval exercise between, Varun संयुक्त नवल एक्सरसाइज किन दो देशों के बीच होती है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर Two is correct, India and France के बीच होती है।
Question number five, ठीक है।
Uniform civil code has implemented only one state in India is in dash. Uniform civil code India के एक ही राज्य में लागू है, वह कौन सा राज्य है? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct. हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 44 में मेंशन किया गया है यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में। ये क्या होता है, ठीक है, provides for one law for the entire country applicable to all religious, ठीक है, communities in their personal matter such as marriage, divorce, ठीक है, इनहेरिटेंस, अडॉप्शन, ठीक है। पूरे देश में एक ही कानून होगा और वो सब के लिए होगा, चाहे कोई भी धर्म हो, ठीक है। Question number 6, the Tiu river recently seen in the news forms a part of which international boundary. हाल ही में न्यूज़ में रहा ट्यू नदी किन दो देशों का इंटरनेशनल बाउंड्री बनाती है? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, that is India and Myanmar की बाउंड्री बनाती है, ठीक है। इसलिए ये न्यूज़ में है क्योंकि म्यांमार अभी, म्यांमार में कू की अभी शासन है, ठीक है, म्यांमार बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, ठीक है। इस जो नदी है, इस नदी के जरिए कुछ रिफ्यूजीज़, ठीक है, हमारे कंट्री आ रहे हैं, इसलिए ये नदी का जो है अभी चर्चा हो रहा है, ठीक है। ये नदी जो बहती है, ठीक है, निकलती है, ओरिजिनेट है इनका मिजोरम से, ठीक है, मिजोरम इसका सोर्स है, that is वहाँ से वो निकलती है। Question number 7, Vajra Prahar 2021 exercise between. Vajra Prahar 2021 exercise किन दो देशों के बीच होती है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, India and USA के बीच होती है, ठीक है। ये क्या है? ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है। इस बार हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, ये एक्सरसाइज हुआ, ठीक है। और यूएसए के साथ और अदर जो, अ, एक्सरसाइज होते हैं, जैसे युद्ध अभ्यास हो गया, ठीक है, कॉप इंडिया हो गया, रेड फ्लैग हो गया, मालाबार एक्सरसाइज हो गया, ठीक है, ये सब तमाम एक्सरसाइज, अ, किसके साथ होता है? यूएसए के साथ होता है। Question number 8, recently seen in the news the term Himal Sanrakshak is related to. हाल ही में न्यूज़ में रहा हिमाल संरक्षक किससे संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, protection of snow leopard, ठीक है। It is community volunteer programme to protect snow leopard, ठीक है। इसको लॉन्च कब किया गया था? ठीक है, 23 अक्टूबर, ठीक है, 2020 को लॉन्च किया गया था और इसी 23 अक्टूबर को स्नो लेपर्ड डे भी मनाया जाता है। Mahendragiri biosphere reserve recently seen in the news is related to which of the following state? हाल ही में न्यूज़ में रहा महेंद्रगिरी बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य से संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा option number D is correct, Orissa से संबंधित है। ठीक है, ये उड़ीसा का दूसरा बायोस्फीयर रिजर्व होगा। ठीक है, पहला बायोस्फीयर रिजर्व आपका सिमलीपाल है। कौन है? सिमलीपाल। ठीक है, ये दूसरा होगा कौन? महेंद्रगिरी बायोस्फीयर रिजर्व ये दूसरा होगा, पहला सिमलीपाल है। ठीक है, which of the following country become the first country in the world to develop COVID nineteen vaccine for animals? दुनिया का पहला वह कौन सा देश है जिसने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन जानवरों के लिए विकसित किया है? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct. ठीक है, उस वैक्सीन का नाम है।
Hope you enjoyed this video. For the latest video, like and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon to stay updated.